नमस्कार, आप देख रहे हैं EasyShiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। आज हम बात करने वाले हैं OICL exam के बारे में। Oriental Insurance Company Limited एक भारतीय सामान्य बीमा कंपनी है जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। OICL सामान्य तौर पर सितंबर के महीने में भारत में वित्तीय सेवाएं प्रदान करने वाला एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है, यानी कि PSU। वर्तमान में OICL का विलय नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड और यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस कंपनी के साथ हो चुका है। भर्ती एजेंटों, सहायकों और प्रशासनिक अधिकारियों के लिए की जाती है और अधिसूचना आधिकारिक वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और ये इसी लिंक के माध्यम से जारी की जाती है। अब जानेंगे इसकी हाइलाइट्स के बारे में। नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन है Oriental Insurance Company Limited. Exam का नेम है Oriental Insurance AO। Official website का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। पोस्ट का नेम है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर AO। अब जानेंगे इस exam की वैकेंसीज के बारे में। कुल 300 वैकेंसी जारी की गई है, जो कि जनरलिस्ट के लिए 223, ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स के लिए 15, मेडिकल ऑफिसर 10, लीगल ऑफिसर 30, एक्चुअरी प्रोफेशनल 2, अकाउंटिंग 20, जो कि कुल मिलाकर हो गई 200। अब जानेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। इस exam को देने के लिए आपकी मिनिमम एज 21 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 30 साल तक हो सकती है। यानी कि अगर आप 21 से 30 के आयु वर्ष में आते हैं तो आप इस exam को देने के लिए सक्षम हैं। अब जानेंगे एजुकेशनल क्राइटेरिया के बारे में। आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, with 60% for unreserved category and 55% for SC और ST। ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स के लिए ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में with 60% for unreserved category and 55% for SC और ST। मेडिकल ऑफिसर के लिए बैचलर डिग्री सर्जरी में MBBS। लीगल ऑफिसर के लिए बैचलर्स ऑफ लेजिस्लेटिव लॉ यानी कि LLB डिग्री। एक्चुअरी प्रोफेशनल के लिए graduation with 60% marks plus cleared for actuarial test from IAI और IFOA। अकाउंट्स के लिए मास्टर्स इन कॉमर्स और MBA इन फाइनेंस और ICWAI exam cost and management accountant.
अब जानेंगे कि इस एग्जाम के लिए आवेदन कैसे करें। सबसे पहले Oriental Insurance Company Limited की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, जिसका लिंक आप पाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसके बाद उम्मीदवारों को अपनी आवेदन प्रक्रिया शुरू करने के लिए खुद को पंजीकृत करना होगा। करियर ऑपरेशन पर क्लिक करें और फिर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करें। नए पंजीकरण के लिए यहाँ पर क्लिक करें, विकल्प चुनें और अपना नाम और संपर्क विवरण भरें। एक पंजीकरण आईडी और पासवर्ड बनाया जाएगा और स्क्रीन पर प्रदर्शित किया जाएगा। उनके पंजीकृत ईमेल पते और उनके मोबाइल नंबर पर ईमेल और एसएमएस भेजा जाएगा। उम्मीदवार अब सभी विवरण जोड़कर आवेदन पत्र भरना शुरू कर सकते हैं और यदि वे एक बार में आवेदन नहीं भर सकते तो उन्हें आवेदन को सेव करने का विशेष अधिकार भी होगा। जानकारी की जांच करें कि सही ढंग से भरी गई है या नहीं और सभी विवरणों की अच्छी तरह से जांच करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। अब दिए गए विनिर्देशों के अनुसार फोटोग्राफ और हस्ताक्षर अपलोड करने के लिए आगे बढ़ें। अपनी अपलोड की गई छवियों को देखें और फिर अंतिम सबमिट पर क्लिक करें। आवेदन पत्र का भुगतान करने के लिए आगे बढ़ें और सबमिट बटन पर क्लिक करें। ई रसीद और आवेदन पत्र डाउनलोड करें और इसे आगे के उपयोग के लिए सहेजें, यानी कि अपने पास सुरक्षित रख लें। अब जानेंगे श्रेणी आवेदन शुल्क। एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी के लिए इसका शुल्क है सौ रुपये, जो कि केवल सूचना शुल्क है, और अन्य सभी श्रेणियों के लिए छह सौ रुपये, जो कि सूचना शुल्क सहित आवेदन शुल्क होगा। अब जानेंगे एग्जाम पैटर्न के बारे में। इसमें सबसे पहले प्रीलिम्स एग्जाम, फिर मेंस एग्जाम और इंटरव्यू होगा, जिसमें आपसे English language, reasoning ability, quantitative aptitude के प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि कुल मिलाकर सौ नंबर के होंगे और इसे करने के लिए आपको एक घंटे का समय मिलेगा, यानी कि साठ मिनट। फेज टू एग्जाम में यानी कि मेंस एग्जामिनेशन में रीजनिंग एबिलिटी, इंग्लिश लैंग्वेज और जनरल अवेयरनेस के आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि मैक्सिमम पचास मार्क्स के होंगे। इसके बाद आपका व्यक्तिगत साक्षात्कार होगा, यानी कि इंटरव्यू, जो तय करेगा कि आप इस परीक्षा में सफल हुए या फिर नहीं। हम आशा करते हैं कि आपको इस एग्जाम के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल EasyShiksha को। धन्यवाद।